बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने YouTube channel Johar jharkhand study में। फ्रेंड्स, आप सभी ने पेपर देखा होगा तो ये खबर आप लोगों ने देख ही लिया होगा, लेकिन इसमें क्या इंपॉर्टेंट चीज़ है वो मैं आप सभी को बताने वाला हूँ। जितने भी CTET पास अभ्यर्थी हैं, इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखें, आपको पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ, क्योंकि हम लोग का मामला सुप्रीम कोर्ट में है और पेपर में क्या कुछ छपा है इसको आपको पूरी तरह से समझना होगा और क्या कुछ होने वाला है वो भी मैं समझाऊंगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, आज के पेपर में आप पढ़े होंगे, सहायक आचार्य मामले में सरकार को सुप्रीम कोर्ट से मिला समय, यानी चार हफ्ते का समय मिला है दोस्तों, चार हफ्ते का समय मिला है इस पे जवाब देने के लिए, है ना। अब इसमें क्या है, थोड़ा पढ़ के देख लेते हैं पेपर में क्या छपा है। देखिए, झारखंड प्रारंभिक सहायक आचार्य संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा में CTET व पड़ोसी राज्य से टेट पास अभ्यर्थियों को शामिल करने के मामले में दायर एसएलपी पर सुप्रीम कोर्ट में शुक्रवार को सुनवाई हुई। जस्टिस जेके महेश्वरी व जस्टिस संजय करील की खंडपीठ ने प्रतिवादी राज्य सरकार व झारखंड CTET उत्तीर्ण अभ्यर्थी संघ का पक्ष सुना। इसके बाद खंडपीठ ने दोनों प्रतिवादियों को हलफनामा दायर करने के लिए समय प्रदान किया। मामले की फाइनल सुनवाई चार सप्ताह के बाद होगी। ठीक है, फाइनल लिखी है लेकिन फाइनल अभी कोई गारंटी नहीं है कि फाइनल होगा। इसके पूर्व प्रार्थियों की ओर से वरीय अधिवक्ता गोपाल शंकर नारायण व झारखंड हाईकोर्ट के अधिवक्ता अमृतांश वंश ने पक्ष रखा। पिछली सुनवाई में उन्होंने बताया था कि झारखंड हाईकोर्ट ने दिसंबर 2023 में पीआईएल में आदेश पारित किया था। CTET उत्तीर्ण व पड़ोसी राज्यों से टेट पास करने वाले झारखंड के स्थानीय निवासियों को सहायक आचार्य संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा में शामिल करने का आदेश दिया था। इस तरह का नीतिगत निर्णय लेने का अधिकार झारखंड हाईकोर्ट के पास नहीं है। ठीक है, यह अधिकार झारखंड हाईकोर्ट के पास नहीं है, यह गलत है। झारखंड का क्षेत्रीय एवं जनजातीय भाषा संथाली, खोरठाली, खोरठा, नागपुरी, हो, कुड़माली आदि का ज्ञान जेटेट अभ्यर्थियों के पास है, क्योंकि इन, इन्होंने इसकी परीक्षा दी है। लेकिन CTET पास अभ्यर्थियों के पास क्षेत्रीय भाषा के रूप में हिंदी व अंग्रेजी विषय का ही ज्ञान है, जबकि CTET पास शिक्षकों की नियुक्ति राज्य के प्रारंभिक विद्यालयों में होगी तो उन्हें स्थानीय भाषा में बच्चों को शिक्षा देने में परेशानी होगी। ठीक है, स्थानीय भाषा में शिक्षा देने में परेशानी ये होगी, ये लिखा हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं मैं आपको बता दूँ, स्थानीय भाषा में शिक्षा देने में परेशानी होगी ये कहना पूरी तरह से गलत है, क्योंकि हम लोग पूरी तरह से झारखंडी हैं। और मैं एक एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, ये सुप्रीम कोर्ट में अभी तो मामला चलेगा ना, अभी काउंटर स्ट्राइक चलेगा। मैं बता दूँ, एक से पाँच में कहीं भी क्षेत्रीय लैंग्वेज का पढ़ाई नहीं होता है। ठीक है, क्षेत्रीय लैंग्वेज का पढ़ाई नहीं होता है। अब बोलेगा स्थानीय भाषा में स्थानीय भाषा में कहाँ पढ़ाई होता है भाई, आप ही खुद से सोच के देखो। कोई भी छोटा बच्चा को स्थानीय भाषा में नहीं बताया जाता है। हाँ, अगर कोई बच्चा नहीं समझ रहा है तो उसको समझाने में सहायता होती है। जबकि दोस्तों हम लोग पेपर टू, ठीक है, Jharkhand सरकार, jharkhand सरकार जो एग्ज़ाम ले रहा है दोस्तों, उसमें पेपर टू में क्षेत्रीय लैंग्वेज शामिल है और हम लोग पेपर टू का एग्ज़ाम देंगे जिसमें सारी क्षेत्रीय लैंग्वेज है। तो ये कहना गलत है कि क्षेत्रीय लैंग्वेज नहीं है। ऊपर से और एक चीज़ कहना चाहता हूँ, क्षेत्रीय लैंग्वेज में बंगला भी है CTET में, ठीक है, उर्दू भी है फ्रेंड्स, उर्दू भी है, ओडिया भी है। जा रहा हूँ दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट में हमें न्याय मिलेगा क्योंकि सुप्रीम, सुप्रीम कोर्ट जो निर्णय देता है वो सभी के हितों को लेकर देता है। और मैंने देखा है दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट किसी को निकालता नहीं है, किसी को बाहर नहीं निकालेगा, इतना तो गारंटी है, ठीक है। और सुप्रीम कोर्ट इस बात को भी गौर करेगा, सुप्रीम कोर्ट इस बात को भी गौर करेगा कि JTET पास अभ्यर्थी किसी को बाहर निकालने के लिए आए हैं, ठीक है, क्योंकि JTET पास अभ्यर्थी को कोई तो निकाल नहीं रहा है, CTET वाला तो निकाल नहीं रहा है, है ना। और यहाँ पर देखेगा कि इन लोगों का इंटेंशन क्या है, तो इन लोगों का इंटेंशन है कि CTET को बाहर निकाला जाए, जबकि CTET पास अभ्यर्थी सभी jharkhand के हैं। तो इसको देखकर भी, अ, वहाँ के जो जज हैं वो समझ जाएंगे कि क्या मामला है, क्या माजरा है, और जो निर्णय आएगा दोस्तों CTET के पक्ष पे ही आएगा। क्योंकि दोस्तों मारने वाला से बड़ा, मारने वाला से बड़ा, मारने वाला से बड़ा बचाने वाल-, वाला होता है, ठीक है। और आप लोग बहुत सारी चीज़ों में देखा होगा कि, अ, बहुत सारे मामलों में देखा होगा, चाहे वो जेपीएससी हो, ठीक है, या पंचायत सचिव हो, सभी मामलों में आपने देखा होगा कि सुप्रीम कोर्ट ने छात्रों को, अ, दिया है, मतलब छात्रों के पक्ष पे अपना निर्णय दिया है। और देखिए यहाँ पर, अ, कोई किसी को निकालने के लिए जा रहा है तो उसके पक्ष पे नहीं, अ, फैसला होगा दोस्तों। और आप लोग विश्वास रखें, हम लोगों के जो, अ, सीनियर एडवोकेट हैं वो बहुत ही अच्छे हैं और वो उ-, उनसे हम लोग बात कर चुके हैं दोस्तों, किस पॉइंट पे कैसा बहस करना है, ठीक है, किस पॉइंट में कैसा बहस करना है उन्होंने पूरा पूरी बताया है। और हम लोग बहुत जल्द आगे भी निर्णय लेने वाले हैं क्या कुछ करना है। क्योंकि दोस्तों मैं बता दूं, क्योंकि अब हम लोगों को सुप्रीम कोर्ट में बहुत ही मेहनत से जाना होगा, एक बार बहुत ही मजबूती से जाना होगा। और हमारे पास दोस्तों एक ब्रह्मास्त्र है जिसका हम लोग प्रयोग उसी दिन करने वाले हैं। उस ब्रह्मास्त्र के बारे अभी हम किसी को नहीं बताने जा रहे हैं और उसी दिन पता चलेगा कि क्या कुछ होगा। लेकिन हम लोगों का तो जीत निश्चित है, क्योंकि ब्रह्मास्त्र का कोई काट नहीं है। क्या है हमारे पास? ब्रह्मास्त्र है, तो ब्रह्मास्त्र का कोई काट नहीं होता है और हम लोगों का जीत निश्चित है। और हम लोगों के जो वकील हैं, अ, उन्होंने हमें पूरा भरोसा दिया है कि आप लोगों की जीत निश्चित है, जीत निश्चित है। भले ही ये लोगों को लगे कि अभी हम लोग जीत रहे हैं। और देखिए अब हम लोगों को कोई लड़ना झगड़ना नहीं है, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट में अब मामला है, देखो जीत किसकी होती है, है ना। विजय तो हम लोगों का निश्चित है, ये तो आप लोग सभी को पता है। और हम लोग भाषा के, भाषा जितने भी छात्र हैं भाषा को लेकर तो कभी नहीं हारने वाले हैं, ठीक है। जहाँ तक रही हाईकोर्ट का मामला कि हाईकोर्ट को कोई, तो हाईकोर्ट को ये निर्णय लेने का अधिकार नहीं है कि किसको देना है बहाली किसको नहीं। तो मैं आपको बता दूं, हाईकोर्ट के आदेश के बाद दोस्तों, आदेश के बाद दोस्तों मैं बता दूं, झारखंड सरकार ने नियमावली चेंज की, ठीक है। झारखंड सरकार ने नियमावली चेंज की और कैबिनेट में फैसले आने के बाद, यानी झारखंड सरकार ने अपने नियमावली में चेंज किया, उसके बाद दोस्तों हम लोगों को फॉर्म भरने मिला है, यानी झारखंड सरकार ने नियमावली बनाई थी। और झारखंड सरकार यही जवाब देने वाली है कि हमने नियमावली बनाई, नियमावली में सुधार किया और इन्हें मौका दिया है, ठीक है। तो हम लोगों की जीत निश्चित है दोस्तों। भले ही आप लोगों को या कुछ लोगों को अभी लग रहा होगा कि जेटेट की विजय होगी, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। मैं बता दूं, CTET की ही विजय होगी। आप सभी भरोसा बना के रखें, जितने भी CTET पास अभ्यर्थी हैं एकजुट होके आप लोग रहें। आपको समय समय पे अपडेट दिया जाएगा और बहुत जल्द एक बहुत बड़ा निर्णय होने वाला है। आप लोग इस पर ध्यान दें और सपोर्ट करते रहें। धन्यवाद फ्रेंड्स।